इस वीडियो में आप जानेंगे अमेरिका में जॉब या नौकरी कैसे मिलती है। आजकल बहुत सारे लोग अमेरिका में नौकरी चाहते हैं और वह जॉब के लिए अलग अलग एजेंट्स के पास जाते हैं, लेकिन ऐसा कोई भी एजेंट नहीं है जो आपको यूएसए में work visa दिलवा सके। आप अमेरिका सिर्फ अपनी योग्यता के आधार पर आ सकते हैं। इस वीडियो कंटेंट में आप ये जानेंगे कि अमेरिका में नौकरी के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, H1-B visa के लिए कौन क्वालिफाई होते हैं और कौन सी जॉब पोजीशंस के लिए H1-B visa में जॉब अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको अमेरिका में जॉब चाहिए तो उसके लिए आपको work visa लेना होगा, जिसको हम H1-B visa कहते हैं। H1-B visa वही लोग ले सकते हैं जो हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल्स की कैटेगरीज में आते हैं। हाईली क्वालिफाइड की कैटेगरी में चार तरह की एजुकेशन स्ट्रीम आती है: साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स। इन स्ट्रीम्स में जो लोग मास्टर, पीएचडी और बैचलर डिग्री लेते हैं वे लोग हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल्स कहलाते हैं। अमेरिका में हाईली प्रोफेशनल्स लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। अमेरिका की कंपनियां हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल्स लोगों को बहुत जल्दी जॉब देती है, चाहे वो लोग किसी भी देश में रहते हों, उनको अमेरिका की कंपनियां जॉब दे देती हैं। H1-B visa के लिए कौन-कौन क्वालिफाई होते हैं? H1-B visa के लिए professors, engineers, health care workers, accountants, financial analyst, managements के लोग, लॉयर्स, आर्किटेक्ट्स और नर्सेज प्रोफेशनल्स वाले लोग क्वालिफाइड होते हैं। क्वालिफाइड होने के बाद आपको इन प्रोफेशन में हाईली स्किल्ड होना ज़रूरी है। इसका मतलब आपके पास इन प्रोफेशन में हायर डिग्री जैसे मास्टर, पीएचडी, बैचलर होनी चाहिए। अमेरिका में नौकरी कैसे मिलती है, ये सभी का प्रश्न होता है। आप अमेरिका में खुद कोई जॉब अप्लाई नहीं कर सकते। इसके लिए आपको मल्टीनेशनल्स कंपनी के रेफरेंस की ज़रूरत होगी, क्योंकि मल्टीनेशनल्स कंपनी के ऑफिस बहुत सारे देशों में है। ऑफिस होने से वे आपका आसानी से H1-B visa बनवा सकते हैं। इसके लिए आप उस कंपनी को अपना रेज्यूमे भेजकर रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मुझे इस डेट में आपकी कंपनी के लिए काम करना है। उसके बाद वे आपका इंटरव्यू लेंगे, फिर वे कंपनी आपके लिए पिटीशन फाइल करेगी। अगर आप पहले से इंडिया में किसी मल्टीनेशनल्स कंपनी में काम करते हैं तो आपके लिए H1-B visa बनाना और भी आसान हो जाएगा। H1-B visa का हर साल पिचासी हज़ार का कोटा होता है, जिसमें पच्चीस प्रतिशत मास्टर और पीएचडी डिग्री करने वाले लोगों को ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है। इसका मतलब मास्टर और पीएचडी डिग्री वाले लोग पच्चीस प्रतिशत चुन लिए जाते हैं। हर साल दो से लेकर ढाई लाख लोग H1-B visa के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन उनमें से पिचासी हज़ार सिलेक्ट होते हैं।
कंपनियां H-1B work visa अप्रैल महीने में अप्लाई करती है और जिन लोगों का H-1B visa हो जाता है उन्हें वर्क परमिट अक्टूबर में मिल जाता है। और H-1B visa की वैलिडिटी तीन साल की होती है। अगर कंपनी आपको अपना एम्प्लॉय बनाकर रखना चाहती है तो वह आपका वीज़ा तीन साल के लिए और बढ़ा सकती है। फिर छः साल हो जाने के बाद आप ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिससे आप यहाँ पर हमेशा के लिए रह सकते हो। हाईली स्किल्स और हाईली क्वालिफाइड लोग H-1B visa लेकर अमेरिका में नौकरी ले सकते हैं, लेकिन जो लोग हाई क्वालिफिकेशंस कैटेगरीज में नहीं आते वो भी दूसरे वीज़ा पर कुछ सालों के लिए अमेरिका आ सकते हैं और यहाँ पर जॉब सर्च करके नौकरी कर सकते हैं। H-2 visa, ये वीज़ा अमेरिका में लेबर वर्क करने के लिए दिया जाता है, लेकिन ये बहुत थोड़े समय के लिए होता है। ये वीज़ा लेने के लिए आपको लेबर डिपार्टमेंट की मंजूरी लेनी होगी। H-3 visa, ये वीज़ा उन लोगों को दिया जाता है जो किसी ट्रेनिंग के लिए अमेरिका आना चाहते हैं। H-4 visa, पहले से अमेरिका में रह रहे व्यक्ति अगर अपने फैमिली मेंबर को डिपेंडेंट के रूप में चाहते हैं बुलाना तो वो H-4 visa पर उन्हें बुला सकते हैं। L-1 Visa, अगर आप किसी मल्टीनेशनल कंपनी के लिए काम करते हैं और आप अमेरिका आना चाहते हैं तो इस वीज़ा के जरिए आप उस कंपनी से ट्रांसफ़र करवा कर आ सकते हैं। L-2 Visa, अगर किसी व्यक्ति के पास L-1 Visa है और वे अपने किसी फैमिली मेंबर जिनकी उम्र 21 साल से कम है और वह अनमैरिड है, उनको L-2 Visa से अपने पास बुला सकते हैं। O Visa, ये वीज़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लोगों के लिए होता है जो बिजनेसेस, एथलेटिक्स, एजुकेशन, साइंस और आर्ट्स फील्ड में आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स हासिल कर चुके होते हैं। आप इनमें से किसी भी वीज़ा का उपयोग करके अमेरिका आ सकते हैं। इसीलिए आप अमेरिका में जॉब के लिए किसी भी एजेंट पर डिपेंड ना रहें, खुद अपनी योग्यता के आधार पर जॉब सर्च करके अमेरिका में नौकरी हासिल करें।